hello दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल टेक्निकल एजुकेशन पर। तो आज आपके लिए मैं एक नई वीडियो लेकर आया हूं जो हमारे रिलेटेड है हमारे web browsers लेकर। तो आज के दौर में हम सब web browsers का अच्छे से यूज़ करते हैं। जब भी आप कुछ भी सर्च करते हैं तो आपको एक ब्राउज़र की ज़रूरत होती है वहाँ पर। तो हम कह सकते हैं Google chrome हो सकता है, ओपेरा मिनी हो सकता है, uc browser हो सकता है, कोई भी ऐसा ब्राउज़र जो आप यूज़ करते हैं अपने मोबाइल फ़ोन हो गया, डेस्कटॉप हो गया। डेस्कटॉप पर मैं बात करूं तो हमारा microsoft edge हो गया या Google chrome हो गया, मोज़िला हो गया। तो जहां भी आप इंटरनेट यूज़ कर रहे हैं तो आप कहीं ना कहीं एक ब्राउज़र का भी यूज़ कर रहे हैं। तो अब बात आती है कि इन ब्राउज़र्स को हम फ्रीली यूज़ करते हैं तो इनको पैसा कहाँ से मिलता है, ये कैसे अपनी अर्निंग करते हैं, और मैं ये भी बताने वाला हूँ कि ये किस जरिए अपनी अर्निंग करते हैं। तो एक बात आप याद रखिए कि जब भी आप कोई भी चीज़ यूज़ कर रहे हैं डिजिटली, अगर वो फ्री है तो इसका मतलब ये हो गया कि आप खुद उस चीज़ के लिए एक प्रोडक्ट हो। तो जैसे हम ब्राउजिंग करते हैं उन ब्राउज़र्स पर, तो वो कहीं ना कहीं हमसे कुछ ना कुछ अपना काम निकलवा रहे हैं। तो इसी की चर्चा करने के लिए आज मैं आपके साथ वीडियो बनाई है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर मैं बात करूं हमारा जो Google chrome browser है, इसको आप मोबाइल पर भी यूज़ कर सकते हैं और अपने डेस्कटॉप पर भी यूज़ कर सकते हैं। तो जब भी आप इंटरनेट यूज़ करते हैं या अपने डेस्कटॉप पे ये इसको यूज़ करते हैं, तो आप Google पे जो भी सर्च करते हैं तो आप सर्च करने के बाद अपने जो होम पेज होता है Google का, उस पर आप देख सकते हैं कहीं ना कहीं कोई ऐड आपको दिखाई दे जाएगा। तो वो जो ऐड होता है वो Google द्वारा दिया गया होता है। तो मेन सोर्स यही होता है इनका, ये जो ऐड दिए जाते हैं आपको होम पेज पर, और आपको कहीं ना कहीं जो Google है वो अपने जो प्रोडक्ट हैं उनको रिकमेंड भी करता है। तो ये भी उसके लिए एक अर्निंग का सोर्स हो गया कि ये रिकमेंड कर रहा है किसी चीज़ को आपके सामने, तो कोई ना कोई ऐसा यूज़र तो होगा जो उस चीज़ को कहीं ना कहीं ओपन करेगा या उसको बाय करेगा। जैसे पेड सर्विसेज होती हैं Google ड्राइव की, तो ये सब चीज़ें Google द्वारा की जाती हैं अपने वेब ब्राउज़र्स में, जो भी वेब ब्राउज़र्स उसको परमिशन देते हैं। तो अगर मैं बात करूं कि आप जब सर्च करते हो तो कोई वेबसाइट जैसे आप खोलते हो तो उस वेबसाइट के अंदर भी कहीं ना कहीं आपको एड्स देखने को मिल जाते हैं। उनका जो डिज़ाइन होता है वो कहीं ना कहीं इतना अच्छा बनाया जाता है कि यूज़र्स को अट्रैक्ट करे और उस चीज़ की तरफ अट्रैक्ट करके वो अपने कस्टमर्स को इंक्रीज़ करे। तो वेबसाइट और होम पेज दोनों पर ही आपको एड्स देखने को मिलेंगे। तो ये Google chrome आप समझ सकते हैं इस तरह से पैसा कमाता है Google से। तो जो Google पैसा देता है वो इस बात का देता है Google chrome को कि जो डिफ़ॉल्ट सर्च इंजन है मेनली Google chrome का, वो Google ही है। तो आप समझ सकते हैं कि कितनी ज़्यादा अर्निंग होती होगी कि Google उसको पैसा दे रहा है अपने एड्स के लिए। तो आप समझ सकते हैं इस जरिए।
तो फ्रेंड्स, अगर मैं बात करूं जो हमारा एप्पल है, एप्पल के अंदर आप यूज़ करते हैं तो जो ब्राउज़र होता है वो सफारी ब्राउज़र है। तो सफारी ब्राउज़र जो एप्पल यूज़र्स हैं अगर वो यूज़ करते हैं तो उनको जो वेब ब्राउज़र है वो सफारी है। तो जब आप उसके अंदर ओपन करते हैं तो जो डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र दिखता है आपको वो google ही होता है उसमें भी। तो इसमें भी यही केस है कि आप google जो है वो अपना जो डिफ़ॉल्ट सर्च इंजन बनाने के लिए सफारी को कहीं ना कहीं पे करता है और एप्पल को पे करता है। अगर मैं बात करूं तो सन 2019 में, ईयर 2019 में google ने 12 बिलियन डॉलर्स जो है वो एप्पल को एक डील में दिए हैं सफारी ब्राउज़र में अपने जो डिफ़ॉल्ट सर्च इंजन है उसको google बनाने के लिए। तो आप समझ सकते हैं कि एप्पल इतना पे कर रहा है एक कंपनी को, सफारी को कह सकते हैं आप, कि बस इसलिए कि जो डिफ़ॉल्ट सर्च इंजन है वो google रहे। तो अगर एप्पल इतना सब पे कर रहा है तो इसका मतलब जो google की अर्निंग होगी, आप समझ सकते हैं इसी बात से वो कितनी अर्निंग होगी। तो उस पर भी जैसे मैंने आपको पहले बताया कि google chrome पर आपको एड्स देखने को मिलते हैं, चाहे वो होम पेज हो चाहे वो वेबसाइट हो। तो यहाँ सफारी पर भी सेम सीन है कि आप जब भी कुछ सर्च करेंगे तो आपको कहीं ना कहीं एड्स देखने को मिलेंगे या ऐसे प्रोडक्ट्स जो google रिकमेंड करेगा तो वो सब आपको इसमें भी देखने को मिलेंगे। तो जो मेन बात है कि सारा मैटर अगर हम टेक्निकली देखें तो ये है एड्स का, कि google अपने एड्स को दिखाता है अपने जो सर्च इंजन है उस पर, और उन एड्स के जरिए google की कमाई होती है और उस कमाई में से वो जो कंपनी यूज कर रहा है ब्राउजर की, उस कंपनी को पे करता है। तो फ्रेंड्स, अब मैं बात करूंगा कि अगर आप एक विंडो यूजर हैं जो आप डेस्कटॉप पर यूज करते हैं तो उसमें आपको देखने को मिलता है जो माइक्रोसॉफ्ट का एज ब्राउजर है, आप उसे कहीं ना कहीं यूज करते होंगे। तो उसमें होता क्या है कि जब भी आप वो ब्राउजर को ओपन करते हैं तो उसका जो डिफ़ॉल्ट सर्च इंजन है वो है बीबे का डिफ़ॉल्ट सर्च इंजन है। तो आप समझ सकते हैं कि उस पर भी कहीं ना कहीं आपको एड्स देखने को मिलते हैं। तो वो एड्स जो होते हैं वही एक अर्निंग का सोर्स होता है उस ब्राउजर के लिए। तो ये भी उसी तरह काम करता है जैसे मैंने आपको पहले दो बताए, जैसे google chrome हो गया या फिर जो एप्पल का सफारी ब्राउजर है उसको आपको मैंने बताया, तो इसी तरह ये भी ऐसे ही कमाई करता है। तो फ्रेंड्स, अगर मैं बात करूं opera browser की, तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो मोबाइल पर opera browser को यूज़ करते हैं। तो जब भी आप opera browser को ओपन करते हैं तो आपको सामने दिखाई देता है कार्ड्स। वो कार्ड्स ऐसे होते हैं कि कोई भी कंपनी हो सकती है, उसमें अमेजोन हो सकता है, फ्लिपकार्ट हो सकता है, अपना यूट्यूब हो सकता है, फेसबुक हो सकता है। तो ये कार्ड कहीं ना कहीं एक ऐड की तरह काम करते हैं उस ब्राउज़र के लिए, और google इस सबको भी ऐसे ही अरेंज करता है जैसे उसमें अपने एड्स को अरेंज किया था। तो जब भी कोई आदमी अगर खोल रहा है ओपेरा मिनी को, ओपरा मिनी हो या opera browser हो, तो उसको मान लो यूट्यूब ना भी चलाता हो तो फिर भी अगर एक बार कार्ड अगर सामने दिख रहा है तो वो चांस रहता है कि उसको कहीं ना कहीं वो खोल देगा। अगर उसने उसे ओपन कर दिया तो अगर यूट्यूब को खोल रहा है तो यूट्यूब के उसमें कहीं ना कहीं कस्टमर बढ़ते हैं, तो यूट्यूब भी उसको पे करेगा और उसकी वजह से उसके कस्टमर्स बढ़ रहे हैं। तो ये जो कार्ड्स आते हैं यही मेन चीज़ होती है ओपेरा में। तो आप इसके जरिए अर्निंग होती है इसकी। अगर फेसबुक को यूज़ कर रहा है उसके जरिए तो फेसबुक को कहीं ना कहीं उस ओपेरा ब्राउज़र को पैसे देने पड़ेंगे। तो ये एक सोर्स होता है ओपेरा के पास, वो अपनी अर्निंग को इस तरह कमाते हैं। तो फ्रेंड्स अगर मैं बात करूँ यूसी मिनी, जो यूसी मिनी ब्राउज़र है, यूसी मिनी है, uc browser है, तो उसमें कैसे अर्निंग होती है? उसमें सबसे ज़्यादा खेल इसी बात का है कि आप जब भी उसे ओपन करते हैं तो आपको दिखाई देता होगा वहाँ पर बहुत सारे ऐसे टेम्पलेट्स होते हैं कि आपको एक google का छोटा सा कॉर्नर में दिखाई देगा कि जो मेन चीज़ आप सर्च करना चाह रहे हैं वो सिंगल छोटा सा इतना सा दिखाई देगा। बाकी सब आप जो भी चीज़ देखते हैं वो एक तरीके के ऐड की तरह काम करता है और uc browser की जो अर्निंग्स होती हैं वही उसका मेन सोर्स होता है। आप जब भी ओपन करेंगे तो देखेंगे कार्ड्स होंगे डिफरेंट डिफरेंट, यूट्यूब हो गया, फेसबुक हो गया, फ्लिपकार्ट, अमेजोन हो गया। नीचे आप स्क्रॉल करेंगे तो आपको न्यूज़ देखने को मिल सकती हैं, बहुत सारे ऐसे इमेजेस होते हैं। तो कहीं ना कहीं ये सिंपल वे में अट्रैक्टिव, जो भी उनको पसंद है उस वे में उस चीज़ को प्रेजेंट कर रहे हैं आपके सामने अट्रैक्टिव बना के, ताकि आप उसको यूज़ करें। अगर आप उसको यूज़ करते हैं तो कहीं ना कहीं अल्टीमेटली uc browser को इससे बेनिफिट होगा। तो आप समझ सकते हैं कि uc browser में कितना पैसा कमाते हैं अगर कोई यूज़र उसे यूज़ करता है तो। वहीं पर अगर मैं दूसरे ब्राउज़र्स की बात करूं तो वो भी इसी तरह काम करते हैं कि कहीं ना कहीं अपने जो होम पेज हो गया, वेबसाइट हो गया, उन पर जो google है उसके द्वारा दिए गए एड्स को वो कहीं ना कहीं दिखाते हैं आपको। तो जो अगर टेक्निकल टर्म्स में मैं बात करूं तो जो सबसे बड़ा सोर्स है ब्राउजर्स के लिए अर्निंग का वो हमारा एड ही है, क्योंकि एड के जरिए google पैसा कमा रहा है और google यूज कर रहा है इन ब्राउजर्स का उसको अपने डिफॉल्ट सर्च इंजन की तरह। तो आप समझ सकते हैं कि जो अर्निंग होती है वो कितनी होती होगी। जो मैंने आपको बताया था कि सफारी के लिए उन्होंने 12 बिलियन डॉलर्स को दिया है सफारी जो भी यूज़ करते हैं उनको, तो आप समझ सकते हैं कितनी अर्निंग होती है google की एड्स के जरिए। तो आज के लिए इतना ही था कि मैंने आपको बताया कि कैसे जो हम ब्राउजर्स यूज़ करते हैं वो कैसे अर्निंग करते हैं। तो अगर आप, मैं आपको मतलब पूछ रहा हूँ कि आप मेरे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं जो भी आपका फेवरेट ब्राउजर कौन सा आप यूज़ करते हैं, कौन सा आपको अच्छा लगता है, तो कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर लिखिए। तो आज के लिए इतना ही था। अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।